हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूं। तो यह वीडियो जो है आपके लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है और यह जो अपडेट आप भी मैं बताऊंगा सेमेस्टर वन का है, जो कि सत्र है तेईस से लेके सत्ताईस के जितने भी स्टूडेंट्स हैं Munger University में पढ़ रहे हैं उनके लिए यह Academic Calendar जो है वह जारी कर दिया गया है। तो इस वीडियो को अंत तक आप लोग देखना है, मैं सारी जानकारी इस वीडियो में बताऊंगा, एग्ज़ाम रजिस्ट्रेशन और क्लास के बारे में भी डिटेल के साथ बताऊंगा। सेमेस्टर वन और टू का जो Academic Calendar जारी हुआ है और इनको ध्यान से देखना और समझना है, तभी आप इस वीडियो को समझ पाएंगे। सबसे पहले तो यह Munger विश्वविद्यालय का ऑफिशियली नोटिस है जो कि Munger विश्वविद्यालय को आया हुआ था और इक्कीस नौ दो हज़ार तेईस को यह आया हुआ है। और यहाँ पे देख सकते हैं Academic Calendar सेशन जो है यहाँ पे जो सर्किल से बता रहा हूँ तेईस से सत्ताईस का यह सत्र है। इनको ध्यान से देखना और समझना है। तो सबसे पहले मैं सेमेस्टर वन के बारे में आप लोगों को बताने वाला हूँ, जो कि सेमेस्टर वन है। यहाँ पे देख सकते हैं B A B S C B com, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं तीनों चीज़ के लिए दिया गया सत्र यहाँ पे बता दिया गया तेईस से सत्ताईस यहाँ पे डेट दिया गया है। पहला चीज़ यहाँ पे देख ले, जो पहला है सीरियल नंबर में दिया गया है कि एडमिशन प्रोसेस एंड रजिस्ट्रेशन, तो ये आप लोग का हो चुका है जो कि 20 मई 2023 को हुआ था। और इसमें यहाँ पे दूसरा नंबर जो पॉइंट यहाँ पे दिया गया है, इसमें बोला गया कि closure to admission process semester one and registration, तो आपका रजिस्ट्रेशन जो हुआ था वह 30 जून 2023 को हो गया था। उसके बाद यहाँ पे दिया गया आपका क्लास जो स्टार्ट हुआ है, classes of semester one start हुआ चार जुलाई 2023 को यहाँ पे दिया गया है। और यहाँ पे चार नंबर जो यहाँ पे दिया गया मिड सेमेस्टर टेस्ट, जो कि 11 से 16 सितंबर 2023 दिया गया है, बट आपका जो है मिड टेस्ट जो है आपका नहीं हुआ है, तो इनका डेट जो है जल्द ही जारी भी किया जाएगा विश्वविद्यालय की ओर से। अगर आती है तो उनको मैं सबसे पहले आप लोगों को अपडेट कर दूंगा जो आपका टेस्ट होने वाला है। उसके बाद यहाँ पे दिया गया पाँच नंबर में एडमिट कार्ड जनरेशन सेमेस्टर वन, तो आपका जो एग्ज़ाम होगा सेमेस्टर वन का, उनका एडमिट कार्ड जो जारी होगा यहाँ पे दिया गया बीस नवंबर 2023 को आपका जारी भी कर दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे दिया गया है classes of semester one English का जो स्टार्ट होगा वह होगा बीस नवंबर 2023 को आपका क्लास भी स्टार्ट कर दिया जाएगा। उसके बाद कॉमिनेंटल जो है कॉमी जो दिया गया यहाँ पे, तो कॉमेंसमेंट का जो डेट दिया गया थ्योरी का यहाँ पे दिया गया इक्कीस नवंबर से लेकर पंद्रह दिसंबर के बीच लिया जाएगा।
एट नंबर में दिया गया कमेंसमेंट ऑफ प्रैक्टिकल एग्जाम जो कि 16 से 23 दिसंबर के बीच लिया जाएगा, उनके बारे में यहाँ पे दिया गया। और रिजल्ट के बारे में दिया गया है, जो रिजल्ट जारी किया जाएगा वह 10 जनवरी 2024 को किया जाएगा। तो यह जो है शेड्यूल जारी किया है, जो कि कैलेंडर मतलब होता है एक तरह से आपका इसी तरह के आधारित आपका जो है पूरा सेमेस्टर वन का जो जितने भी प्रोग्राम होने वाले हैं वो सब होगा। एग्ज़ाम भी इसी डेट में लिया जाएगा और रिजल्ट भी पब्लिश किया जाएगा। तो यह एक कैलेंडर के रूप में है, इसी के अनुसार जो है विश्वविद्यालय आप लोगों का जो है एग्ज़ाम लिया जाएगा, एडमिट कार्ड लिया जाएगा और जो टेस्ट होता है बीच में उनको भी लिया जाएगा। हो सकता है इनका डेट आगे और पीछे भी हो सकता है, थोड़ा सा चेंज मिल देखने को आपको मिलेगा। और सेमेस्टर टू देख ले, सेमेस्टर टू के बारे में भी दे दिया गया है, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं B A B S C B com जो कि सत्रह तेईस से सत्ताईस का यहाँ पे दिया गया है। और इसमें एडमिशन जो आपका होगा और रजिस्ट्रेशन होगा यहाँ पे दिया गया है पहला नंबर में कि दो जनवरी से लेकर सात जनवरी तक दो हज़ार चौबीस तक आपका जो है रजिस्ट्रेशन होगा और आपका एडमिशन प्रोसेस भी होने वाला है, जो कि सेमेस्टर टू में होगा। उसके बाद दो नंबर में दिया गया है क्लासेस जो स्टार्ट होगा सेमेस्टर टू का दस जनवरी दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट भी कर दिया जाएगा। उसके बाद मिड टेस्ट जो होगा सेमेस्टर का, उनका एग्ज़ाम यहाँ पे दिया गया है पंद्रह से पच्चीस फरवरी दो हज़ार चौबीस के बीच जो है आपका ले भी लिया जाएगा। उसके बाद चार नंबर जो दिया गया एडमिट कार्ड जो जनरेशन होगा सेमेस्टर टू का, वह तीस अप्रैल 2024 को आपका एडमिट कार्ड भी जारी कर दिया जाएगा। उसके बाद पाँच नंबर जो दिया गया क्लास जो स्टार्ट होगा सेमेस्टर टू का, जो कि इंग्लिश का तीस अप्रैल 2024 को स्टार्ट कर दिया जाएगा। उसके बाद कमेंसमेंट जो है ऑफ थ्योरी एग्जामिनेशन जो होगा दो से उन्नीस मई के बीच 2024 में लिया जाएगा। और प्रैक्टिकल का जो बारे में दिया गया सात नंबर में कमेंसमेंट ऑफ, तो उसका होगा बीस से पच्चीस मई 2024 के बीच लिया जाएगा। और इनका रिजल्ट के बारे में भी यहाँ पे दिया गया है कि सेमेस्टर टू का रिजल्ट जो जारी होगा वह नौ जून 2024 को जारी भी कर दिया जाएगा। तो इसको आप अच्छे से समझ गए होंगे जो मैंने बताया है, या मैंने अभी जो बताया आपको सेशन तेईस से सत्ताईस का बी एस सी बी कॉम का तीनों का है, जो कि सेमेस्टर वन के बारे में भी मैंने बताया और सेमेस्टर टू के बारे में भी मैंने अभी आप लोगों को अच्छे से बता दिया। इसी के आधार जो है आपका एग्ज़ाम भी लिया जाएगा। तो यह Academic Calendar था और वीडियो से कुछ इन्फॉर्मेशन प्राप्त हुई हो, वीडियो को अगर एक बार में समझ नहीं आता है तो इस, इनको क्या करना है, आप लोगों को दोबारा भी देख, देख, देखना है, शुरू से अंत तक देखना है। और वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।